अभी आप लोग देख रहे होंगे कि महाराष्ट्र की राजनीति का चाणक्य कहे जाने वाले शरद पवार के घर में ही टूट-फूट हो रही है। इनके जो भतीजे थे, शरद पवार के भतीजे ajit pawar, वो कुछ विधायकों के साथ मिलकर आप देखते हैं कि एनडीए में शामिल हो गए और महाराष्ट्र के डिप्टी सीएम यानी कि उप मुख्यमंत्री बन चुके हैं। और आप देखें जो हाल शिवसेना का हुआ ना, उसी तरह का इनका भी शुरू हो गया है। आगे देखते हैं कि क्या होता है, ये एनसीपी को संभाल पाते हैं या नहीं, बचा पाते हैं या नहीं, ये तो आने वाला वक्त ही बताएगा। लेकिन आज हम लोग शरद पवार के बारे में एक सामान्य जानकारी देखते हैं। इनके आप जो भी बैकग्राउंड रहा है, पारिवारिक बैकग्राउंड, राजनीतिक जो सफर रहा है, उस पर हम लोग बात करेंगे। कुछ विवाद भी जुड़े हुए उन पर भी बात करेंगे। इनसे जुड़े हुए आप देखते हैं कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट भी हैं, अनसुने किस्से भी आप लोग कह लीजिए, उन पर भी हम लोग बात करेंगे। ये आप देखें ajit pawar को आप लोग देख रहे हैं, शरद पवार के बगल में आप देखेंगे ये ajit pawar हैं, ये शरद पवार साहब हैं। ये आप देखिए इनकी बेटी हैं और आप देखिए इनका, इनकी पत्नी है। ये आप देखिए इनकी पार्टी एनसीपी का चुनाव चिन्ह है। एक बार आप लोग महाराष्ट्र को देखिए, ये मुंबई इसकी राजधानी महाराष्ट्र की, गुजरात, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, तेलंगाना, कर्नाटक, गोवा से इसकी सीमा लगती है। 1 मई 1960 में इसे राज्य बनाया गया था। विधानसभा में आप देखें 288 सीटें हैं, विधान परिषद में 78 सीटें हैं, राज्यसभा में 19 सीटें हैं, लोकसभा में 48 सीटें हैं। 3,07,713 वर्ग किलोमीटर में आपका फैला हुआ है क्या महाराष्ट्र। क्या फैला हुआ है? महाराष्ट्र। ये आप लोग याद रखना है। शरद पवार साहब का जन्म 12 दिसंबर 1940 को महाराष्ट्र के पुणे में हुआ था। शरद पवार के पिता का नाम गोविंद राव पवार और वह बारामती के कृषक सहकारी संघ में काम करते थे। शरद पवार की माता का नाम शारदाबाई पवार। शरद पवार के माता पिता की 11 संतानें थीं और शरद पवार की पत्नी के पत्नी का नाम प्रतिभा पवार और दो, दोनों की एक बेटी है। शरद पवार की बेटी का नाम सुप्रिया सुले है और आप देखते हैं कि वो भी राजनीति करते हैं और वो लोकसभा सदस्य हैं वर्तमान में। शरद प-, शरद पवार ने बारामती के सरकारी स्कूल से हाई स्कूल की पढ़ाई पूरी की है। इसके बाद आप देखें उन्होंने पुणे विश्वविद्यालय के B A, B M C C college से पढ़ाई की है, कॉलेज की पढ़ाई। इसके बाद आप देखेंगे इनके राजनीतिक सफर की तो महाराष्ट्र के प्रथम मुख्यमंत्री तथा आधुनिक महाराष्ट्र के शिल्प-, शिल्पकार कहे जाने वाले यशवंत राव चाह-, चव्हाण को शरद पवार का राजनीतिक गुरु माना जाता है। शरद पवार ने अपनी राजनीति की शुरुआत कांग्रेस पार्टी से की थी और कांग्रेस की पार्टी की बात करें तो आप देखते हैं कि 28 दिसंबर 1885 में एक संगठन के रूप में इसकी स्थापना हुई थी देश को आजाद कराने के लिए। बाद में यही राजनीतिक पार्टी बन गई थी और इसके पहले अध्यक्ष थे डब्ल्यू कौन, आप देखते हैं कि डब्ल्यू सी बनर्जी, व्योमेश चंद्र बनर्जी। इसके संस्थापक कौन थे? ए ओ ह्यूम।
उन्होंने साल उन्नीस सौ सड़सठ में कांग्रेस पार्टी के टिकट पर बारामती विधानसभा से क्षेत्र से चुनाव लड़ा। इसके बाद उन्नीस सौ अठहत्तर में शरद पवार ने कांग्रेस पार्टी छोड़ दी और जनता दल के साथ गठबंधन करके महाराष्ट्र में सरकार भी बनाई। और ये आप देखते हैं कि उन्नीस सौ पचहत्तर से सतहत्तर के बीच जो राष्ट्रीय आपातकाल का समय है ना, उसी समय की बात हो रही है, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बने। और साल उन्नीस सौ अस्सी में इंदिरा गांधी ने महाराष्ट्र सरकार को बर्खास्त कर दिया। साल उन्नीस सौ तिरासी में शरद पवार भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस सोशलिस्ट के अध्यक्ष बने। इसके बाद आप देखिए शरद पवार बारामती संसदीय क्षेत्र से लोकसभा का चुनाव जीतकर पहली बार संसद पहुंचे। हालांकि उन्नीस सौ पचासी में महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में जीत करने के दर्ज करने के बाद शरद पवार ने संसद पद छोड़ दिया और विधानसभा में विपक्ष के नेता बने। और एक बात आप लोग याद रखिए, अगर आपको लोकसभा का चुनाव लड़ना है तो आपकी उम्र कम से कम पच्चीस साल होनी चाहिए। अगर आपको विधानसभा का चुनाव लड़ना है तब भी आपकी उम्र पच्चीस साल होनी चाहिए। लोकसभा और लोकसभा और विधानसभा के सदस्यों का चुनाव डायरेक्ट जनता यानी कि मतदाताओं के द्वारा होता है। और राज्यसभा सदस्य है ना जो, उनका देखते हैं आप लोग कि विधायकों के द्वारा चुने जाते हैं और कुछ सदस्यों को राष्ट्रपति साहब मनोनीत भी कहते हैं। अगर आपको राज्यसभा का सदस्य बनना है तो आपकी उम्र कम से कम कितनी, तीस साल होनी चाहिए। फिर आप देखते हैं कि साल उन्नीस सौ सतासी में शरद पवार वापस कांग्रेस पार्टी में शामिल हो गए और साल उन्नीस सौ अट्ठासी में उन्हें महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बनाया गया। साल उन्नीस सौ नब्बे में हुए महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव के बाद निर्दलीय विधायकों के समर्थन से शरद पवार एक बार फिर से राज्य के मुख्यमंत्री बने। राजीव गांधी की हत्या के बाद शरद पवार का नाम भी प्रधानमंत्री के दावेदारों में था, लेकिन कांग्रेस के संसदीय दल ने नरसिंह नरसिंह राव को अगले प्रधानमंत्री के रूप में चुना और शरद पवार रक्षा मंत्री बनाए गए। साल उन्नीस सौ तिरानवे में जब महाराष्ट्र के तत्कालीन मुख्यमंत्री सुधाकर राव नाइक ने पद छोड़ा तो शरद पवार को फिर से महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री बना दिया गया। हालांकि साल उन्नीस सौ पंचानवे की विधानसभा चुनाव में शिवसेना बीजेपी गठबंधन ने कांग्रेस पार्टी को हरा दिया और शरद पवार को महाराष्ट्र का मुख्यमंत्री पद छोड़ना पड़ा। शरद पवार महाराष्ट्र विधानसभा में विपक्ष नेता उस समय बन गए। और साल उन्नीस सौ छियानवे आता है, उस समय लोकसभा चुनाव में जीत दर्ज करने के बाद शरद पवार ने विधानसभा से इस्तीफा दे दिया और आप देखते हैं त्यागपत्र दे दिया। बारहवीं लोकसभा में विपक्ष के नेता चुने गए। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में जब बारहवीं लोकसभा भंग कर दी गई तब शरद पवार ने सोनिया गांधी के विदेशी मूल का होने का मुद्दा उठाकर कांग्रेस छोड़ दी और तारिक अनवर व पीएम पीए संगमा के साथ मिलकर नेशनल नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी का गठन किया। साल उन्नीस सौ निन्यानवे में हुए महाराष्ट्र विधानसभा चुनाव में किसी पार्टी को बहुमत नहीं मिला और शरद पवार को महाराष्ट्र में सरकार बनाने के लिए कांग्रेस के साथ गठबंधन करना पड़ा और जिसके तहत विला, विलासराव देशमुख को मुख्यमंत्री और छगन भुजबल को उप मुख्यमंत्री बनाया गया था महाराष्ट्र में।
और ये सब चुनाव करवाता कौन है? ये आप देखते हैं कि आपका इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है ना, भारतीय निर्वाचन आयोग, उसी के द्वारा करवाया जाता है। एक संवैधानिक संस्था है। संवैधानिक संस्था कहने का मतलब होता है कि संविधान के किसी अनुच्छेद में इसकी स्थापना की बात की गई है। और आप देखें 25 जनवरी 1950 में स्थापना हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर देखने को मिलेगा। और इसके पहले चुनाव आयुक्त कौन थे? सुकुमार सेन थे। ठीक है, साल 2004 के लोकसभा चुनाव में जब कांग्रेस वापस सत्ता में आई तो शरद पवार को मनमोहन सरकार में कृषि मंत्री बनाया गया। इसके बाद साल 2009 के लोकसभा चुनाव के बाद शरद पवार मनमोहन सरकार के में कृषि और उपभोक्ता मामलों के साथ साथ खाद्य एवं सार्वजनिक वितरण के केंद्रीय मंत्री बनाए गए। इसके अलावा अलावा शरद पवार साल 2005 में भारतीय क्रिकेट बोर्ड के और साल 2010 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष भी बने। 2012 में उन्होंने सन 2014 का चुनाव न लड़ने का ऐलान किया ताकि युवा चेहरों को मौका मिल सके। फिर आप देखिए 2014 में शरद पवार को राज्यसभा के लिए चुना गया। फिर 2020 में फिर से पवार साहब को राज्यसभा के लिए चुना गया। वर्तमान में ये राज्यसभा के सदस्य भी हैं, ये भी याद रखें। खेलकूद प्रशासन से भी जुड़े रहे। शरद पवार कबड्डी, खो खो, कुश्ती, फुटबॉल, क्रिकेट जैसे खेलों में दिलचस्पी रखते हैं और इनके प्रशासन से भी जुड़े रहे। ये आप देखिए इन संगठनों को देख लीजिए जिसके मुखिया रहे हैं। मुंबई क्रिकेट एसोसिएशन, महाराष्ट्र कुश्ती association, Maharashtra kabaddi association, Maharashtra kho kho association, Maharashtra Olympic Olympics association, भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड, अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के उपाध्यक्ष, राष्ट्रीय क्रिकेट परिषद के अध्यक्ष। और आप देखेंगे शरद पवार साहब का विवादों से पुराना नाता भी रहता है। शरद पवार के राजनीतिक जीवन में समय समय पर विभिन्न विवादों में उनका नाम रहा है। और आप देखिए आप लोग इस तरह के किसी पद पर होते हैं ना तो स्वाभाविक सी बात रहती है कि आपको लोग पसंद भी करते हैं, नापसंद करने वाले भी होते हैं। और फिर क्या रहता है कि जुड़ता है, नाम जुड़ जाता है। जब नो पसंद नापसंद करने वाले होंगे वो बुराई करेंगे। उन पर भ्रष्टाचार, अपराधियों को बचाने, स्टाम्प पेपर घोटाले, जमीन आवंटन विवाद जैसे मामलों में शामिल होने का आरोप लगा। एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार का नाम कई बार विवादों में भी रहा है। अब्दुल करीम तेलगी ने शरद पवार को लगभग 600 अरब डॉलर के स्टैम्प घोटाले का मास्टरमाइंड बताया था। 2007 में गेहूं आयात में हुए हुए हजारों करोड़ों की धांधली में बीजेपी ने तत्कालीन कृषि मंत्री शरद पवार की इस्तीफे की मांग की थी। 2009 में आप देखिए चीनी और 2011 में प्याज के दामों को लेकर भी शरद पवार को आरोपों का सामना करना पड़ा। शरद पवार पर आरोप लगा कि उन्होंने आयातकर्ताओं को लाभ पहुंचाने के लिए इन खाद्य सामग्रियों के दामों में वृद्धि की है। और इनके ये आप देखिए ये सबसे बुरा समय था इनके लिए। डॉक्टर्स ने कहा था कि छह महीने तक जिंदा रहेंगे पवार साहब। और एक प्रोग्राम में पवार ने बताया कि 2004 में लोकसभा चुनाव के दौरान उन्हें कैंसर का पता चला था। इलाज के लिए न्यूयॉर्क गए, वहां के डॉक्टरों ने भारत के ही कुछ एक्सपर्ट के पास जाने को कहा। एग्रीकल्चर मिनिस्टर रहने के दौरान आप देखिए 36 बार रेडिएशन का ट्रीटमेंट लेना पड़ता था। यह बहुत ही दर्दनाक था। और सुबह 9 से 2 बजे तक शरद मिनिस्ट्री में काम करते थे शरद साहब, शरद पवार साहब 2:30 बजे अपोलो हॉस्पिटल में कीमोथेरेपी लेते थे।
दर्द इतना होता था कि घर जाकर सोना ही पड़ता था। इसी दौरान एक डॉक्टर ने उनसे कहा, जरूरी काम पूरे कर लें, आप सिर्फ छह महीने तक जी सकेंगे। पवार ने डॉक्टर से कहा कि मैं बीमारी की चिंता नहीं करता, आप भी मत करो। पवार ने लोगों को नसीहत दी कि कैंसर से बचना है तो तंबाकू का सेवन तुरंत बंद कर दें। यानी कि हौसले आप देखें बड़े बुलंद हैं। एक पत्नी के सामने रखी थी एक बच्चे की शर्त इन्होंने। sharad pawar ने एक इंटरव्यू में बताया कि शादी से पहले उन्होंने अपनी पति भी पत्नी प्रतिभा पवार के सामने एक ही संतान पैदा करने की शर्त रखी। उन्होंने कहा था कि हमारी एक ही संतान होगी, चाहे वह लड़का हो या लड़की। इसके बाद 30 जून उन्नीस सौ उनहत्तर को पुणे में सुप्रिया का जन्म हुआ था। 44 साल पहले यह निर्णय लेना काफी कठिन था, लेकिन उन्होंने करके दिखाया। और आप सोचिए, हमारा समाज तो वही है, पितृसत्तात्मक, पिता के बाद पुत्र होना जरूरी है। आप देखते हैं बेटियों को कम महत्व दिया जाता है, तो वही उस समय आप देखिए कितना भारी रहा होगा ये फैसला लेना। इस तरह की खुली सोच के परिवारों में जन्म लेने वाली सुप्रिया को बचपन से ही अपने फैसले खुद लेने की आज़ादी मिली। परिवार की ओर से कभी कोई दबाव नहीं बनाया गया, चाहे वह शिक्षा हो या फिर शादी का मामला हो। तो ये आप लोग कह सकते हैं एक शॉर्ट biography है sharad pawar साहब की। किसी और के बारे में जानने की दिलचस्पी है तो आप लोग नाम बता सकते हैं, उसके बारे में भी हम लोग बात कर लेंगे, ठीक है।